महाराष्ट्र के ठाणे इलाके के सिनेगॉग चौक पर स्थित यहूदियों के पूजा स्थल में बम होने की जानकारी ठाणे Police को मिली है। प्राप्त जानकारी के अनुसार मेल के जरिए धमकी देने वाले शख्स ने करीब 12:30 बजे इसकी जानकारी दी। सूचना मिलने के बाद Police और बम स्क्वाड की टीम भी प्रार्थना स्थल पर पहुंच गई और तकरीबन 2 घंटे तक इलाके में सर्चिंग ऑपरेशन किया गया। इस दौरान आसपास की कई इमारतों और सड़कों पर Police का भारी बंदोबस्त लगाया गया था। ठाणे Police ने बयान देते हुए कहा है कि करीब 1.5 से 2 घंटे तक चले ऑपरेशन में किसी भी प्रकार का विस्फोटक सामान बरामद नहीं किया गया है और इस मामले को लेकर अज्ञात शख्स के खिलाफ 505 और 506 के तहत मामला दर्ज किया गया है। इस घटना के बाद ठाणे Police ने सतर्कता बरतते हुए यहूदी प्रार्थना स्थल और आसपास की कुछ दूरी पर सुरक्षा भी बढ़ा दी है और इस मामले में सभी एंगल से Police आगे जांच पड़ताल कर रही है। इस पूरे मामले को लेकर ठाणे Police के डीसीपी गणेश गावड़े ने क्या कुछ जानकारी दी है, आपको सुनाते हैं।
नौपाड़ा Police स्टेशन को 12:30 बजे सिनेगॉग से जानकारी आई, बॉम्ब एक धमकी का ईमेल Police स्टेशन नौपाड़ा सिनेगॉग में मिला है, ऐसी इंफॉर्मेशन Police स्टेशन में आई। उसके अनुसार यहाँ पे सीनियर पीआई, एसीपी, हम खुद, बाकी स्टाफ यहाँ पर आए। यहाँ पर आने पर पहले सिनेगॉग को इवैक्यूएट किया गया। आजू बाजू की बिल्डिंग्स है, आजू बाजू की दुकानें हैं, उनको इवैक्यूएट किया, ट्रैफिक डाइवर्जन किया। बीडीडीएस स्क्वाड को यहाँ पर बुलाया गया और उनसे जांच की गई। तो बीडीडीएस जांच हुई है, उसमें उन्होंने सर्टिफिकेट दिया कोई भी एक्सप्लोजिव या अगर कोई वस्तु यहाँ पर मिली नहीं है। फिर भी हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा बंदोबस्त हम रख रहे हैं और ज़्यादा उपाय योजना हम कर रहे हैं कि सिनेगॉग सेफ रहे।
तो कितने घंटे ये सर्च ऑपरेशन शुरू रहा सर, और मेल में लिखावट क्या थी सर?
ओके। ठीक, अप्रोक्सीमेट 1.5 से 2 घंटे तक वो सर्च ऑपरेशन शुरू रहा।
तो लोगों को क्या आह्वान रहेगा इस प्रकार से अगर मेल आता है तो क्या जो है कुछ रहेगा?
सभी लोगों को यही आह्वान है, कोई भी ऐसी जानकारी आती है तो आप कृपया Police स्टेशन को संपर्क करें और Police स्टेशन को अवगत करें।
और सर आप ही ने
कंट्रोल डायल 112 नंबर है, 112 नंबर पर भी आप इन्फॉर्म कर सकते हो और Police की तरफ से आपको मदद दी जाएगी।
सर, जिस तरीके से हमास और इसराइल के बीच में युद्ध चल रहे हैं, ये इसराइल का जो सेंटर ऑफ प्रार्थना स्थल में माना जाता है, तो क्या उस दृष्टिकोण से भी आप जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे?
इन्वेस्टिगेशन शुरू है, इन्वेस्टिगेशन सभी एंगल से हम करेंगे।
सर, क्या कलम?
और कितनी टीम जो है आज,
आईपीसी की धारा 505 और धारा 506 के अनुसार हम गुना दाखिल करेंगे।
और कितनी टीम अभी सर्च ऑपरेशन जो है जारी चल रहा है?
अभी बीडीएस थाना की टीम थी और बीडीएस के सीनियर पीआई भी यहाँ पे सर्च के लिए आए थे।
सर, क्या सुरक्षा इसकी बढ़ाई जाएगी? आप जिस तरीके से एक पुलिस कर्मचारी यहाँ पर तैनात किया जाता है, क्या और कुछ सुरक्षा कुछ बढ़ाई जाएगी?
यहाँ पे हमने डिप्लॉयमेंट की है, लेकिन सुरक्षा के कारण हम एग्जैक्ट कितनी फोर्स यहाँ पे लगाएंगे ये नहीं बोल सकते। फिर भी मैन पावर बढ़ाई जाएगी, प्लेन क्लोथ में बंदोबस्त रहेगा, सीसीटीवी कैमराज वो उनका सर्वेलेंस होगा, हमारी जो गोपनीय यंत्रणा है उनसे भी जानकारी ली जाएगी।
सर, प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन में क्या पता, 8 साल पहले भी ऐसी धमकी आई थी, अभी फिर से यही धमकी, नए साल के कुछ इन्वेस्टिगेशन में?
अभी ये टेक्निकल एनालिसिस और बाकी ह्यूमन इंटेलिजेंस पर इन्वेस्टिगेशन शुरू है।
Thank you, thank you sir.